सो हेलो दोस्तो आप सभी का एक ने वीडियो पे स्वागत है सो दोस्तो आपने बड़े-बड़े क्रेटर लाइक आकाश राना, तूशा और पायला, गर्वित सैनी, अक्षवीन जादो आपने काफी सारे क्रेटर देखाँगे, वो अपने बैकड़रोंड में कुछ music यूज़ करते हैं अब लोग सोचते हों कि हम अपने बैकड़रोंड में ऐसे music को कैसे यूज़ कर सकते हैं हमें उसको पता नहीं है दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी वीडियो का background music कैसे पता कर सकते हो, किसी भी बड़े creator का background music कैसे पता कर सकते हो, तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, तो वीडियो को शुरू करते हैं, तो वीडियो को शुरू क डाउनलोड कर लें, तो डाउनलोड करने के लिए मैं आपको बड़ा easy method बताने वाला हूँ, उसके लिए हम चलते हैं अपने mobile phone के home screen पर, तो दोस्तो आपको सबसे पहले अपने instagram पर चले जाना है, तो instagram पर जाने के बाद आपको सबसे पहले उस reel के उपर चले जाना है, जिसे आप डाउनलोड करना चाहते हो, तो दोस्तो मैं आपको एक अपना यी वीडियो डाउनलोड करके दिखाऊंगा, एंड उसका ही आपको background music पता करके दिखाऊंगा, तो मैं उस वीडियो को आपको एक बार play भी करके दिखा देता हूँ, एंड उसका background music आपके सामने live group पता क करके दिखाऊंगा मोदा जी दुखदर्द तकलीफ तो हमारे जंदगी में भी है डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले इसके लिंक को कोपी कर लेता हूं यहां से तो मेरा लिंक को पर की करता हूं तो मैं जैसे सर्च के ऊपर किलिक करता हूं तो मैं है अजाएगा आपको जाएगा पर डूपर करने के बाद मैंने आपको डिस्कृप्र न के अंदर जो second वाला वाला है उसे मैं आपको अपने mobile phone की home screen पर बताऊंगा तो जैसी आप second वाले link के उपर click करोगे तो कुछ इस तरह का dashboard आपके सामने खुल के आने वाला दस्तो आपको थोड़ा नीचे scroll करना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा choose file के नाम से तो इसके उपर आपको click कर देना है और दस्तो आपको gallery से वो video select कर लेना है जिसका आपको background music पता करना है तो चलिए मैं choose file के उपर click करूँगा और मैं उस video को select कर लूँगा जो मैंने आपको अभी recently download करके दिखाया है तो इसके उपर मैं click करूँगा और उस video को मैं यहाँ पर select कर लूँगा दस्तो तो चलिए मैंने उस video को यहाँ पर select कर लिया और मैं choose के उपर click कर दिता हूँ तो चलिए दस्तो इसके उपर आपको click कर देना है यहाँ पर upload वाला option दिखाई दे रहा है तो यह वीडियो यहाँ पर uploading start हो चुके है दस्तो तो अभी आप लोग देख पर के और वहाँ से इसे डाउनलोड करके आप अपनी वीडियोस में use कर सकते हो तो दस्तो यह काफी simple method है मैंने आपको यह काफी आसान तरीके से बता दिया तो उम्मीद करना वीडियो आपको पसंद आई है वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना है चैंपर नहीं हो तो सब सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं किसी नेक्शे वीडियो में तब तक लिए टाटा एंड बाइबाए